हेलो स्टूडेंट्स, प्रीवियस क्लास में हम पढ़े थे Ghamand ka phal, उसका जो चैप्टर जो है वो आधा पढ़े थे, आज उस कहानी को हम पूरा करेंगे। तो इससे पहले मैं आप सबको बताई थी कि भौरे, भौरे जो था, एक समय ऐसा था कि भौरे जो था वो इंद्रधनुषी रंगों से भरा हुआ था और उसकी रंग और उसके कंठ मधुर कंठ था। आज की जो भौरे है वो काला रंग का होता है और वो उसकी कंठ जो है बहुत कर्कश सुनाई देती है, लेकिन इससे पहले वो उस बहुत ही सुंदर दिखाई देती थी। इंद्रधनुषी रंगों से उसका शरीर भरा हुआ था और उसका जो कंठ था वो बहुत ही मधुर था। तो अपनी सुंदर रूप और सुंदर मधुर वाणी के वजह से उसके मन में अहंकार व घमंड आ चुका, आ गया था और इस कारण वो सब भी, सभी जो भी उसके पास आता था उन सबको वो छेड़ने लगता था। जैसे कि वो, उम, तितलियों को कहता था कि तुम सब बहुत भद्दे दिखाई दे रही हो, तुम्हारे पंखों में ची-, बहुत सारे रंग भरे हुए हैं और तुम सब गूँगी हो। उस तरह वो फूलों को भी कहता था, कमल को कहता था कि तुम तो कीचड़ में उगते हो, तो तुम फूलों के राजा कैसे हुए? ये कौन कहता है? गुलाब कह रहा है, गुलाब फूलों का राजा है, वो सच सच ही कहता है। ये सब कह के वो एक दूसरों के साथ झगड़ा करवाता था। जैसे भौरे ने कोमल से कहने लगा कि तुम फूलों के राजा अपने आप को कहते हो, लेकिन तुम तो कीचड़ में खेलते हो और फूलों के राजा तो गुलाब है। ऐसे कहने से क्या हुआ, कमल का हृदय दुखित हो गया। भौरे उड़ जाता है, सूर्यमुखी के ऊपर मंडराने लगता है। ऐसे कह के वो कमल को दुखी कर दिया। कमल दुखी होने के बाद वो भौरे वहां से उड़कर चला जाता है और जाकर कहाँ पहुंच जाती है, सूर्यमुखी के पास। सूर्यमुखी को ऊपर मंडराने लगता है। वो रजनीगंधा का प्रशंसा करते हुए सूर्यमुखी को नीचा दिखाता है। वो क्या करता है, सूर्यमुखी के पास जाता है और रजनीगंधा के बारे में, रजनीगंधा भी एक फूल है जो सफेद रंग का होती है और बहुत ही सुंदर वासना होती है उसमें। तो वो सूर्यमुखी के पास जाकर रजनीगंधा का प्रशंसा करता हुआ सूर्यमुखी को नीचा दिखाता है। इस तरह कभी चंपा को चमेली के विरुद्ध भड़काता है तो कभी कटहरी चंपा को हरसिंगार के विरुद्ध। जैसे कि सूर्यमुखी के पास जाकर वो कहता है कि सूर्यमुखी तुम तो इतने बड़े हो, इतने सुबह सूरज की निकलते ही तुम सूरज की तरह इतने बड़े होकर खिलने लगते हो, लेकिन तुम्हारे फूलों में सुगंध ही नहीं है। लेकिन रजनीगंधा जो है वो शाम को फूटती है, लेकिन वो छोटा सा है और उसकी बहुत सुंदर वासना भी आती है। लेकिन तुम इतने बड़े होने के बाद भी तुम्हारे सुगंध नहीं है। इस तरह वो सूर्यमुखी के पास रजनीगंधा का तारीफ़ करके सूर्यमुखी को नीचा दिखाता। उसी तरह चंपा और चमेली को भी विरुद्ध का भड़काता, उन दोनों के विरुद्ध भड़काता है। कभी कटहरी चंपा को हर सिंगार के विरुद्ध भड़काता। ऐसे ही भौरे की चाल से बागों के फूल उदास रहने लगे। वो बाग में जितने सारे फूल का पौधा था पौधा था, फूल थे, वो सबके पास जाकर इस फूल के बारे में उस फूल को बताता, नीचा दिखाता और भड़काने लगता। इस कारण बाग में जितने सारे फूल थे, सारे फूल उदास रहने लगे। एक दिन फूलों ने सभा की और धोत्री की अगुआ बनाया। तो कुछ क्या हुआ, कुछ दिन बाद बाग में जितने सारे फूल थे उन्होंने एक शोभा बनाया। शोभा मतलब मीटिंग, जो मीटिंग करते हैं ना, उसमें को क्या कहते हैं, शोभा। सभा बनाए और धोतुरे को अगुआ बनाया गया। सबसे पहले जो सभा का आरंभ करते हैं उन कौन से फूल को बनाया गया, धतूरे का फूल को। धतूरे का धतूरे का फूल धतूरे का फूल महादेव का बड़ा प्रिय है, अतः वह सब फूलों का साथ महादेव के दरबार में पहुँचा। तो धतूरे का फूल आप सब जानते हो, धतूरे का फूल काला रंग का होता है, सफ़ेद रंग का होता है और उसको शिव शिव जी के पास मतलब महादेव के पूजा किया जाता है। तो धतूरे का फूल जो है वो महादेव का बड़ा ही प्रिय फूल है, अतः वो सब फूलों के साथ महादेव के दरबार में पहुँच गया। जैसे ही वो बगीचा में जितने सारे फूल थे उदास होकर एक शोभा की और वहाँ पे उनका मुख्य जो है वो धतूरे का फूल को चुना गया। तो धतूरे का फूल जो है वो भगवान महा शिव जी व महादेव का बहुत प्रिय है। तो धतूरे का फूल सभी फूलों को लेकर महादेव के पास चले गए। महादेव ने सारी बात सुनकर भोरे को बुलाए और उससे स्पष्टीकरण मांगा। भौरों ने अपना दोष स्वीकारा। तो जब महादेव के पास सारे फूलों ने जाकर बताया कि क्या क्या हुआ था, किस तरह हुआ था, तो सब भौरे के बारे में बताए कि भौरे कैसे कमल के पास जाकर तुम कीचड़ में उगते हो कहा था, कैसे वो गुलाब को फूलों का राजा कहा, किस तरह वो सूर्यमुखी को नीचा दिखाया, तितलियों को नीचा दिखाया, वो सारी बात भगवान जी को बताए। बताने के बाद क्या हुआ, महादेव ने सारे बात सुनने के बाद भौरे को बुलाए और उन्होंने उससे स्पष्टीकरण मांगी। मतलब उन्होंने उनको पूछा कि ये फूलों जो कह रहे हैं, जितने सारे फूल हैं यहाँ पे कह रहे हैं, वो क्या सच कह रहे हैं, स्पष्टीकरण मांगा। तो उस समय क्या हुआ, भौरा ने अपना दोष स्वीकारा। भौरा ने अपनी जितने भी दोष किए थे, जितने भी गलत फहमियाँ शुरुआत की थी, वो सारे दोष वो मान ली। महादेव ने उसी समय उसका सुंदर रूप ले लिया और उसे काला कुरूप दे दिया, उसका मधुर कंठ भी ले लिया। तो जैसे ही उन्होंने भौरा ने उसका जो गलतियाँ स्वीकार ली, तो भगवान जी ने दंड स्वरूप उनको शरीर में जो भौरे का जो चिताकर्षक वर्ण था, इंद्रधनुषी रंग था, उसे भगवान महादेव ने उनका रंग को ले ली और जो मधुर वाणी बोल रहा था उसे भी वो भगवान जी भौरे से छीन ली और उसका रूप जो है वो काला कुरूप हो गया। और उसका मधुर कंठ भी लेने के बाद उसका जो वाणी जो है वो कर्कश होने हो गया। भौरे का घमंड चूर चूर हो गया। उसे ज्ञात हुआ कि घमंड का फल हमेशा बुरा होता है। भौरे का जो घमंड था अपने आप पर, अपनी इंद्रधनुषी रंग और मधुर वाणी के ऊपर घमंड था, जब महादेव उसे घमंड के कारण उस इंद्रधनुषी रंग और मधुर कंठ को ले ली तो अपने आप पर वो पश्चाताप करने लगा और उसे ज्ञात हो गया, वो जान गया कि घमंड का फल हमेशा बुरा ही होता है, तो कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। तो आज के लिए चैप्टर इतना ही है। नेक्स्ट क्लास में हम इसका शब्दार्थ और क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे। और आप सबको समझ में आ गया होगा स्टोरी Ghamand ka phal. तो घमंड करने से क्या होता है, हमेशा बुरा ही होता है, तो कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। अपनी सुंदरता, अपने गुणों को लेकर किसी को नीचा नहीं दिखाना चाहिए।